नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की ये वीडियो स्पेशल RPF के लिए है। तो दोस्तों जो जो स्टूडेंट्स RPF की तैयारी कर रहे हैं या RPF के फॉर्म डाल चुके हैं या फिर RPF में जाने के लिए प्लानिंग कर रहे हैं, तो ये बहुत ही अच्छी वीडियो है उनके लिए सिलेक्शन पाने के लिए। इस वीडियो में आपके लिए केवल 10 क्वेश्चंस लेकर आया हूँ, जो कि टॉप 100 में से छांट कर मैंने टॉप 10 क्वेश्चंस की ये वीडियो बनाई है। तो दोस्तों Railway Protection Force एक बहुत ही अच्छी फोर्स होती है और इसमें रेलवे के पूरे भत्ते और सैलरी मिलती है। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छी जॉब है। इसके लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं अपने चैनल पर चैनल पर ओनली RPF और डिफेंस से संबंधित ही पीडीएफ और वीडियोस लेकर आता रहता हूं। तो दोस्तों RPF की तैयारी करने वाले इस वीडियो को जरूर देखें। तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि यह वीडियो केवल डिफेंस के एग्जाम्स जैसे army, air force, navy, RPF, CRPF, CISF, ITBP, SSB, BSF and other defence exam को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। अगर आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए इस वीडियो में एक एक प्रश्न महत्वपूर्ण है और आपको यह वीडियो एंड तक देखना चाहिए। और एग्जाम में निश्चित सफलता प्राप्त करने के लिए हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों इस वीडियो में केवल 10 क्वेश्चन होंगे जो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, अर्जुन अवार्ड दिया जाता है। ऑप्शन है आपके दोस्तों विशिष्ट खिलाड़ियों के लिए, ऑप्शन बी है दोस्तों कवियों के लिए, और ऑप्शन सी है आपका वैज्ञानिकों के लिए, एंड दोस्तों आपका ऑप्शन डी है अभिनेताओं के लिए। तो यहाँ पर आपको बताना है कि अर्जुन अवार्ड दिया जाता है। अर्जुन अवार्ड ऑप्शंस मैं आपके लिए बता चुका हूँ। तो क्वेश्चन नंबर वन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, विशिष्ट खिलाड़ियों के लिए। जी हाँ दोस्तों, जो खेल के क्षेत्र में कुछ विशिष्ट करते हैं, अलग करते हैं, कुछ उपलब्धि हासिल करते हैं, उनके लिए अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर ऑप्शन ए, विशिष्ट खिलाड़ियों के लिए। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, सुंदरबन किसके लिए प्रसिद्ध है? सुंदरबन किसके लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए पांडा के लिए, ऑप्शन बी भालू के लिए, ऑप्शन सी है दोस्तों आपका बाघ के लिए, एंड दोस्तों आपका ऑप्शन डी है हिरण के लिए। तो आपको बताना है कि सुंदरबन किसके लिए प्रसिद्ध है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सुंदरबन जो है वो बाघ के लिए प्रसिद्ध है। सुंदरबन में बाघ बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी बाघ।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, गरबा कहाँ का लोक नृत्य है? गरबा कहाँ का लोक नृत्य है? ऑप्शन है आपके option A Rajasthan, option B Uttar Pradesh, option C Gujarat and दोस्तों आपका ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी जानते हो कि गरबा जो है कि गुजरात का लोक नृत्य है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी गुजरात। गरबा कहाँ का लोक नृत्य है? गुजरात का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर फोर, चाय मुख्यतः पाई जाती है। चाय मुख्यतः पाई जाती है। ऑप्शन है आपके नदी के किनारे, ऑप्शन बी है उपजाऊ मैदानों में, ऑप्शन सी है आपका पहाड़ी ढलानों में एंड दोस्तों आपका ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि चाय मुख्यतः कहाँ पर पाई जाती है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी पहाड़ी ढलानों में। चाय की खेती दोस्तों ज़्यादातर पहाड़ी एरिया जो होता है जिनके लिए सीढ़ी नुमा खेत बोलते हैं वहाँ पर की जाती है। तो चाय मुख्यतः पहाड़ी इलाकों में पाई जाती है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी पहाड़ी ढलानों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर फाइव, भारतीय सेना के कितने कमान हैं? भारतीय सेना के कितने कमांड हैं मतलब कमांड हेडक्वार्टर। तो ऑप्शन है आपके option A पाँच, ऑप्शन बी सात, ऑप्शन सी दस एंड दोस्तों ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि क्वेश्चन है ये भारतीय सेना के कितने कमान हैं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी सेवन, सेवन। जी हाँ दोस्तों, भारतीय सेना के इंडियन आर्मी के जो हैं वो केवल सात कमान हैं। और मैंने एक वीडियो भी बनाई है जिसमें मैंने ये बताया है कि वो सातों कमांड कहाँ कहाँ पर स्थित हैं और उनका काम क्या क्या होता है, किस स्टेट में है वो, किस ज़िले में है। मैं एक डिटेल वीडियो बना रखी है। तो दोस्तों आपसे मैं रिक्वेस्ट करूँ कि आप उस वीडियो को भी जाकर देख लें। तो भारतीय सेना के कितने कमान हैं? सात। क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी सात। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को भी लाइक कर दें, क्योंकि आपके द्वारा लाइक और कमेंट और शेयर ही हमारे लिए हमारी मेहनत का फल होता है। तो दोस्तों चैनल पे जो स्टूडेंट्स नए हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। और दोस्तों अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो की पीडीएफ आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये पीडीएफ डाउनलोड करना बिल्कुल फ्री होता है, इसके लिए कोई भी आपको चार्ज नहीं देना पड़ता है। आप इस वीडियो की जो पीडीएफ है, जितने भी क्वेश्चन हैं उनके लिए आप डाउनलोड करके और बाद में भी पढ़ाई कर सकते हैं और अपने दोस्तों को भी भेज सकते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number six, Durand cup किस खेल से संबंधित है? डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन हैं आपके दोस्तों, option A football, option B cricket, option C है दोस्तों आपका लोन टेनिस एंड दोस्तों आपका ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि डूरंड कप किस खेल से संबंधित है। ऑप्शन मैं आपको बता चुका हूं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर है दोस्तों फुटबॉल। डूरंड कप दोस्तों फुटबॉल से संबंधित है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा आज का, भारत में परमाणु ऊर्जा के पिता के नाम से किसे जाना जाता है? भारत में परमाणु ऊर्जा के पिता के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन है आपके, option A doctor Homi Jehangir Bhabha, option B doctor Chatterjee, option C doctor Vikram Bhai Sarabhai and option D इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन का जो करेक्ट आंसर है वो है आपका डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा। भारत में परमाणु ऊर्जा के पिता के नाम से जाना जाता है डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा के लिए। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का correct answer option A doctor Homi Jehangir Bhabha. तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर एट, सबसे पहला छाता किस देश ने बनाया? दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार RPF और डिफेंस के एग्जाम्स में ये पूछा जाता रहता है। तो सबसे पहले छाता किसने बनाया? ऑप्शन है आपके भारत ने, ऑप्शन बी जापान ने, ऑप्शन सी चीन ने एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों सबसे पहले जो छाता बनाया था वो चीन ने बनाया था। तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी चीन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, जामा मस्जिद स्थित है। तो जामा मस्जिद कहाँ पर स्थित है? तो आपको बताना है। ऑप्शन है आपके option A Delhi, option B Mumbai, option C Agra and दोस्तों आपका ऑप्शन डी है कलकत्ता। तो आपको बताना है कि जामा मस्जिद कहाँ पर स्थित है। तो जामा मस्जिद जो दोस्तों दिल्ली में स्थित है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए दिल्ली। जामा मस्जिद कहाँ पर स्थित है? दिल्ली में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर टेन और ये आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा। भारत में राज्यों के राज्यपालों की नियुक्ति कौन करता है? दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और स्टूडेंट्स को ये क्वेश्चन का जवाब पता भी होता है, लेकिन फिर भी ज़्यादातर स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो एग्जाम में गलत लिख के आते हैं। तो कंफ्यूज कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। मैं आपको आज बिल्कुल क्लियर कर दूंगा कि भारत के राज्यपालों की नियुक्ति कौन करता है। तो दोस्तों भारत के जो राज्यपाल की नियुक्ति करता है वो करता है राष्ट्रपति। तो राज्यपाल का सीधे संबंध राष्ट्रपति राष्ट्रपति से होता है, उसका लोकसभा की पार्टी से किसी से भी संबंध नहीं होता। प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री से उसे कोई भी मतलब नहीं है। उसकी जो नियुक्ति करेगा वो करेगा राष्ट्रपति। तो भारत के राज्यपालों की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। तो क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर ऑप्शन बी राष्ट्रपति। तो दोस्तों कैसी लगी ये वीडियो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें दोस्तों। और अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। तो चलिए दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग। कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।